Hey everyone, welcome back once again guys. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक अमेजिंग सा ट्यूटोरियल जिसमें मैं आपको बताऊंगी मुस्लिम walima Bride को कैसे रेडी करते हैं। सो, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
मुझे ऐसा लुक चाहिए।
ठीक है, और दूसरा बताओ, ऐसे बाल चाहिए?
ऐसे बाल चाहिए।
ठीक है। सो गाइस, यहाँ पे मैंने फेस को क्लीन किया है क्लिनजिंग वाइप से। आपके पास जो भी क्लिनजिंग वाइप्स है आप उसको यूज़ कर सकते हो। Then मैंने यहाँ पे यूज़ किया है एरोमा मैजिक का टोनर और ये इनका स्किन ऑयली है, इसके हिसाब से मैंने स्किन के अकॉर्डिंग टोनर यूज़ किया है। Then मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगी नेविया का मॉइस्चराइजिंग क्रीम, क्योंकि गाइस अभी ठंडी चल रही है, इसके वजह से स्किन ड्राई हो जाता है। सो जस्ट मॉइस्चराइज़र मैंने नेविया का मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है और मेरा यही इंटेंशन था कि आपको बजट फ्रेंडली प्रोडक्ट्स में भी आप एक एच डी मेकअप कर सकते हो। Then guys यहाँ पे ओपन पोर्स के लिए मैंने यूज़ किया है जोवी का प्राइमर एंड जितने भी इनके डिस्कलरेशन है, जितने भी डार्क स्पॉट्स हैं, तो उसके लिए मैंने यूज़ किया है रिकॉर्ड का ये करेक्टर है गाइस और ये ऑरेंज करेक्टर है। सो इसी के हेल्प से मैं पूरे फेस को अच्छे से कवर करूँगी, जैसे कि आप देख सकते हो। एंड यस गाइस, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। सो गाइस, वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, इसीलिए मैंने इसको फास्ट फॉरवर्ड किया है। और ऐसे ही अमेजिंग से और भी वीडियोस मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। सो यहाँ पे पूरा कंसीलिंग हो चुका है गाइस और उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी कंसीलर। अभी आपको फाउंडेशन ब्रश की हेल्प से पूरे कंसीलर को सेट करना है और ब्लेंडर की हेल्प से आपको अच्छे से मर्ज करना है ताकि कोई भी पैचेस ना दिखे। Then यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी कंसीलर और ये जैसे आप अगर डर्मा पैलेट यूज़ करते हो या फिर आप क्रायलॉन यूज़ करते हो, सो उसमें एक डार्क शेड होता है गाइस जिसका नेम है चाइनीज़। सो उसी शेड का ये कंसीलर है मेरे पास और उससे मैं मैंने जो ऑरेंज यूज़ किया है उसको न्यूट्रलाइज करूँगी। सो आप देख सकते हो इनका अंडरटोन जितना भी सुपर लग रहा है, क्योंकि इनका जो स्किन टोन है और अंडरटोन है उसके हिसाब से इनके पूरे प्रॉब्लम्स हाइड हो चुके हैं। Then यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी क्रायलॉन की पैलेट और इनका जो शेड है एफ एस ट्वेंटी टू, पहले आपको चेक करना है गाइस, जैसे मैं चेक कर रही हूँ, और उसके हिसाब से पूरे फेस पे आपको एक सिंगल लेयर अप्लाई करना है।
देन मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी हाइलाइटिंग और हाइलाइटिंग के लिए अगेन मैं क्रायोलान की ही पैलेट यूज़ करूँगी, उसमें से एक लाइटर शेल की हेल्प से मैं हाइलाइटिंग करूँगी। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लशर, आप कोई भी ब्रांड का ब्लशर यूज़ कर सकते हो। जस्ट यहाँ पे मैंने पिंक अंडर पिंक कलर का एक अच्छा सा ब्लश यूज़ किया है ताकि उनके ड्रेस को सूट करे। अगेन गाइज मैंने बेस को सेट किया है फ्लिका का पाउडर से। फ्लिका की ट्रांसलूसेंट पाउडर थी मेरे पास और उससे मैंने पूरे फेस को सेट किया है। देन यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी हाइलाइटर और गोल्डन हाइलाइटर मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहती हूँ Walima Bride. सो पूरा हाइलाइटिंग करेंगे गाइज इससे अच्छे से और आप देख सकते हो टी जोन पे और चिक्स पे मैं करूँगी हाइलाइटिंग। देन गाइज करना है हमें कॉन्टोरिंग और इनका इतना ज़्यादा चबी चिक्स नहीं है, सो लाइटली आप देख सकते हो एक शेडो क्रिएट हो जाता है। सो लिटिल लिटिल हम जहाँ पे हमको लग रहा है वहीं हम लोग करेक्टिंग करेंगे। देन करेंगे नोज़ कॉन्टोरिंग और नोज़ कॉन्टोरिंग के लिए आप देख सकते हो मैंने स्मॉल ब्रश एंगुलर यूज़ किया है। अभी स्टार्ट करते हैं आई मेकअप और आई मेकअप के लिए मैंने यूज़ किया है मेबलिन का कंसीलर और एज जैसे मैंने आपको बताया है कि मैं आपको बजट फ्रेंडली प्रोडक्ट से ही मेकअप बताने वाली हूँ गाइस। सो यहाँ पे अच्छे से आपको कंसीलिंग करके लेना है क्योंकि हम लोग ऑलरेडी करेक्टिंग कर चुके हैं। सो इस बेस को भी आपको अच्छे से सेट करना है ट्रांसलूसेंट पाउडर की हेल्प से। सो गाइज़ यहाँ पे मैं अभी अप्लाई करूँगी ट्रांजिशन शेड और उसके लिए मैं ली हूँ लाइट ब्राउन कलर।
आप देखिए, आप सिर्फ टेक्निक पे ध्यान दीजिए, आप कलर कोई भी पिक कर सकते हो, बस उनके आउटफिट को और डे मेकअप है या नाइट मेकअप है उसके अकॉर्डिंग आपको सिलेक्ट करना है। सो, यहाँ पे मैंने लाइट ब्राउन कलर से इनका ट्रांजिशन शेड बनाया है। आप देख सकते हो ब्रश का होल्डिंग कैसा है गाइस। ईच एंड एवरी चीज़ पे आप कंसंट्रेट कीजिए, आपका भी मेकअप अच्छा होने वाला है। यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी कंसीलर स्टिक और कंसीलर स्टिक के हेल्प से मैं बनाऊँगी फुल कट क्रीज। दोनों साइड पे आपको अच्छे से क्रीज करके लेना है और इनका आईज छोटा है गाइस, तो मैं यहाँ पे क्रिएट करूँगी फेक क्रीज और फेक क्रीज को भी आपको अच्छे से सेट करना है लूज पाउडर की हेल्प से, या आप कोई भी बनाना शेड यूज़ कर सकते हो। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों क्रीज बन चुकी है। अब मैं फिंगर की हेल्प से अप्लाई करूँगी शिमर, क्योंकि ये जो शिमर्स है वो ब्रश से इतने पॉपिंग नहीं होते, तो आप फिंगर की हेल्प से यहाँ पे पूरे आईलिड पे एक अच्छा सा शिमर बेस लगा सकते हैं। सो आप देख सकते हो मैंने गोल्डन कलर का शिमर लगाया है पूरी आईलिड पे और ये बहुत ही सटल वाला लुक है। Then guys यहाँ पे मैं अप्लाई करूँगी टू वे जेल और शिमर के ऊपर मैं टू वे जेल अप्लाई करके यूज़ करूँगी ग्लिटर। ये मेरे पास बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड से ये ग्लिटर है और बहुत ज़्यादा चंकी नहीं है गाइस, और आप कोई भी फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से इसको अच्छे से आई बॉल पे पूरे आई सॉकेट पे आपको अप्लाई करना है। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो ये है मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट और यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग से रील्स अवेलेबल है, क्योंकि यूट्यूब पे वीडियो बना के अपलोड करने में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है गाइस, और डेली का काम इंस्टाग्राम पे तुरंत अपलोड हो जाता है, तो आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। सो अगेन गाइस मैं यहाँ पे थोड़ा सा brown colour, maroonish brown colour लेके थोड़ा सा क्रीज को एनहांस करूँगी, ठीक है। तो क्या होगा, ये जितना भी ग्लिटर हमने अप्लाई किया है वो उठ के आएगा। फिर उसके बाद हम लोग अप्लाई करेंगे लैशेज और ग्लू की हेल्प से लैशेज को अप्लाई करेंगे और उसके बाद आप देखेंगे इसका final look. So guys without any filter आप फाइनल रिजल्ट देख सकते हो। और वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। सो गाइस ये है फाइनल लुक और आप देख सकते हो ये कितनी प्रिटी लग रही है और उनको कर्ल्स चाहिए था गाइस, और कर्ल्स का भी वीडियो मैं जल्दी ही अपलोड करूँगी। और इनको हम लोगों ने पाशा लगाया है और अच्छे सा एक डायमंड ज्वेलरी डाला हुआ है। So guys thanks for watching my videos.
सो गाइस, वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा और कमेंट कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care and bye bye.